यहां फिर से हमारी मुलाकात हो गई है सेल का दूसरा वीडियो आ गया है फ्लिपकाट के दे सेल का पहला वीडियो आपनी नहीं देखा तो भाईस आपको लिंक दे रहा हूं जी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे रहा हूं जाके देख ले न अगर आपका बचेक 5-10,000 के बीच में तो सिस्फ चार से पाच फोन में उस वीडियो में बताएं और वह आप बंड करके खरीच सकते जो आपका प्राइस है उस पर आकर आप खरीच सकते आज इस वीडियो में हम बात करेंगे 10,000 से बीच के बीच में क्यूंकि 10 से पंदरा में बहुत कंफूजन है ब इंफ्यूस करना मेरा काम नहीं है मेरेको आपको एकदम परफेक्ट चीज बतानी है ताकि आप फटाक से बिना किसी टाइम वेस्ट किये बात करते है सबसे पिर्ले इंट्रोग के बाद हम बात करते है दस से बीस था खरकें अन्दर मेरे कुछ अच्छे फोन्स जो मैंने पिक किये है real faith के वेप सैट पर से बात करें सबसे पहले 10,000 रुपे के अंदर अगर मैं कहूँ 10-11,000 रुपे के अगर मैं बात कहूँ तो Redmi का Note 7 Pro, अभी भी काफी बैतरी इन फोन है, 48MP का कैमरा, अगर किसी का 11,000 बजट है और किसी को Xiaomi का फोन खरीदना है, तो ये फोन हाथ से जाने देना मच, Xiaomi का Redmi Note 7 Pro, अभी भी एक अच्छा फोन है, 11,000 रुपे के अंदर, 4GB, 64GB, इसके उपर वाल अगर आप मॉडल खरीद रहे हो, तो रुप जाओ, खरीदना, इसके बात करें तो Vivo क Z1 Pro, जी हाँ, Vivo का Z1 Pro, ये भी काफी अच्छा फोन है, 5,000 रुपे की बैटरी है, आपको देखने को मिल रही है, 12,990 रुपे का फोन आपको मिलेगा, ये सेल के अंदर, तो कंसिडर कर सकते हो, किसी को वो गोला चाहिए, आपके स्क्रीन पर नौच नहीं चाहिए, लेकिन और नौच चाहिए, वो जो भी नौच होती है, अगर वो चाहिए, तो आप जाके इस फाइस प्रो इस पर आपको कोई ऐसा डिसकाउंट नहीं देखने को मिल रहा है, जितने का है उतने का ही मिल रहा है, लेगिन अगर आपके पास ICICI बैंक का या एक्सेस बैंक का का काड ह पर आपको 10% instant discount मिल जाएगा, तो अभी भी ये 14,000 रुपे का ही phone मिल रहा है, phone overall अच्छा है, 4 camera है, type C है, 4000 image की बैटरी है, phone बहुत अच्छा है, अगर किसी को खरीदना है, realme 5 pro, खरीद सकते है, अगर आपके पास card है, तो क्यूंकि थोड़ा आपको 10% instant discount देखने को मिल ज 712, overall बहुत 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 अच्छा phone है, अगर में को realme XT, 15,000 रुपे के अंदर, क्योंकि आपको discount लगा दोगे, उसके बाद आपको ये phone 15,000 ये 14,500 का ही मिलेगा, overall काफी अच्छा phone है, realme XT, अगर किसे को realme XT खरीदना है, किसे को realme XT खरीदना है, और अगर अगर market में आया है, दो साल से वो market में बनावा है, क्योंकि वो उसके अंदर, आपको snapdragon का 845, अगर आपको price से फरक नहीं है, camera से फरक नहीं है, design से फरक नहीं है, तो आप POCO F1 कंजिडर कर सकते है, अभी भी उसके अंदर काफी अच्छा processor, snapdragon 845, 15,000 रुपे के अंदर मिल रहा है best phone अगर में को 15,000 रुपे के अंदर, तो वो यही है, POCO F1, क्योंकि snapdragon 845 है, last year का flagship है, last year का flagship processor है, 15,000 में मिल रहा है, बस थोड़ा बहुत design, design में थोड़ा आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि notch है, design पुरानी है, camera थोड़े इतने अच्छे नहीं है, तो थोड़ा आपको अगर किसी को Samsung as a brand, Samsung ही खरीदना है, मुझे Samsung ही खरीदना है, तो बस Samsung का A50 खरीद लो, overall अच्छा phone है, पैसा का थोड़ा बहुत वसूल हो जाएगा, ज्यादा वसूल होने वाला नहीं है, आपका और हमारा चाहिता, Redmi K20, जब launch हुआ था, जब हमने Xiaomi को कहा था, बाइसा, 20, 20,000 के अंदर launch करना, 20,000 के अंदर launch करना, नहीं किया, वो धीट था, उसने launch किया, 22,000 रुपे का हर हार के उसको अब आना ही पड़ा, एक मेना पुराना फोन है, एक देड मेना पुराना फोन है, Redmi K20, बहुत अच्छा smartphone है, snapdragon 730, pop-up camera, in display fingerprint, 4000 mAh battery, वगेरा वगेरा, बहुत smartphone and design wise, look wise, सब अच्छा है, उस phone के अंदर, 20,000 रुपे के अंदर, आख बन करके खरीदने राएक है, Redmi K20, K20 Pro के हम आने वाले वीडियो में बात करेंगे, यह यह सेल का दूसरा वीडियो था, उमीद करता हूं, वीडियो पसंद आयागा, अगर वीडियो पसंद आया है, तो